काटून्स यह वह क्याक्टर्स हैं जिनोंने हमारे बच्पन में बहुत ज्यादा इंटर्टेन किया है और अभी भी करते हैं और हमारे बच्पन को बहुत ज्यादा कलरफुर बनाया है लेकिन हो नहों हम लोग के पैरेंट्स इन कार्टून की वज़ा से जवूर से डाटा होगा और ये कहा कार्टून सीर फोर सीर इंटर्टेरिमेंट परवस के लिए होता है लेकिन ये सुनने के बाद मेरे मन में एक हैयाल आता है कि हर सिक्वे के दो पहलू होते हैं तो क्या कार्टून देखने के भी कोई फायदे होते होंगे तो आज के इस वीडियो में यहीं जानेंगे तो सबसे पहला सवाल जो हमारे मन में आता है कि जया तर छोटे बच्चे को ही कार्टून देखना क्यों पसंद है तो इसका जवाब बहुत ही सिंपल है कि बच्चपन को वो चीज़े ज़्यादा अलुभाती है जो बहुत ज़्यादा क्लीन जो कलरफुल हो और क्रिस्टर किलियर हो और कार्टून में यह सारे क्वाल्टी होते हैं जो हारे बच्चे को अपनी तरफ एक्रेक करता है और साथी साथ कार्टून बहुत जारा इंटर्टेनिंग भी होते हैं इस वज़े से छोटे बच्चे बड़े मज़े से देखते हैं और इसके जस्ट अबोजिट कई मुवी ऐसे होते हैं जो बच्चे के माइंड को साइकोलोजिकली इंपैक्ट कर सकती है क्योंकि इस टाइब की मुवी बहुत ज़ादा डार्क होती है और इस टाइब की मुवी बच्चे को दिखाई जाएगी तो बच्चपन से ही मेंटली डिस्टर्व हो सकते हैं और इसका उन पे निगेटिव असर पर सकता है इसलिए ये बुवी बच्चों को न दिखाकर कार्टून एक बहुती बेस्ट आफ्चन रह जाता है बच्चों का इंटर्टेन्मेंट परपस का इन सब के अलावा एक इस्टर्डी में ये भी पाया गया है जो बच्चे कार्टून देखते हैं वे बच्चे ज़्यादा क्रेटिव होते हैं बाकी बच्चों के मुकावले जो बच्चे कार्टून नहीं देखते हैं और एक study में ये भी पाया गया है कि अगर आप stress में होते हो तो cartoon देखकर अपने stress को काफी हद तक कम कर सकते हो ये बच्चों से लेकर बड़े इंसान तो काम करता है इसलिए cartoon सब को देखना चाहिए और अपने कई बार बच्चों में ये भी गौर किया होगा कि कई बच्चे काफी ज़्यादा creative होते हैं और कोई भी काम को एकदम easily तरीके से करते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि cartoon जो है fully colorful होता है entertaining और moon को refresh करती है अगर हम stress less or relax free होंगे तो कोई भी काम को जल्दी कर लेंगे जो कि एक cartoon को देखने के बाद महसूस होता है हम दोगों को जैसा कि आप जानते होंगे music के बारे में हम जिस टाइब की music को सुनते हमारा mood वैसा ही होता है for example अगर कोई इंसान sad song सुनता है तो वह stress में रहेगा depression में रहेगा हगर कोई इंसान hip hop सुनता है तो उसके mind को अच्छा लगता है और उसको अच्छा सा feel होता है अपने एक चीज और गौर कोई होगी अगर कोई इंसान music सुनते सुनते कोई काम करता है तो वह कोई भी काम को पूरी लगन से करता है और वह काम जल्दी करता है बिटा ठके ऐसा ही सेम कार्टून के साथ होता है अगर आप कार्टून देखते हो तो आप mentally और physically relax फिल करते हो आप creative भी होते जाओगे अच्छा और बुरा इसलिए कोई भी चीज लिमिट से ज़्यादा ना करे वरना वो अज़स्ट अपोजी रियक्सन करेगा ये थी आज की इस वीडियो में उमीद है आप लोग को आज कुछ अनोखा जानने को मिला होगा अगर आप ऐसी ही वीडियो के स्वाकिंग है तो हमारे इस यूटीब चैनल को जवर से सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ बगल में जो बेल आइकन आएगा उसको भी ओल पे सेट कर दे तो कि हम इसी तरह के वीडियो डिलाते रहते हैं आप लोग के लिए तो चलिए मिलते हैं किसी और इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स को लेकर ठैंक्स फर वाचिंग गाइस